बिहार में कोरोना के बीच बार बालाओं के डांस का विडियो आए दिन पाइरल हो रहा है सरकार कितने भी पाबंदी क्यों न लगा ले फुलिस शादियों में अशलील डांस को रोकने में विफल रही है बिहार के भोजपुर से कोविट गाइडलाइन्स की धज्जियां उड़ाता एक विडियो सामने आया है आपने स्टेज पर डांस होता तो अक्सर देखा होगा लेकिन एक पिंजरे में कैद बार बालाओं का डांस नहीं देखा हो भोजपुर से ऐसी ही शर्मसार कर देने वाली तस्तीरे सामने आईए यह विडियो भोजपुर के कोईलबर प्रखंड का है यहाँ एक शादी समहारों के दौरान पिंजरे में बार बालाओं को नचाये गया इस दौरान पूरी रात तेज आवाज में टीजे बजाये गया उस पर अश्लील डांस चलता रहा और लोग नोट उड़ाते रहे बताया जा रहा है कि उस दौरान भोजपुर पुलेस चुक्पी साथे बैठी रहे जरा आप भी देखिए इस विडियो को इस पूरे कारिक्रम के दौरान कोरोना गाइडलाइन्स की जमकर धजिया उड़ाई गए कोई भी फिजिकल डिस्टेंसिंग की फिक्र करता नज़र नहीं आया साथ ही किसी ने मास्क तक नहीं लगाया थे इस दौरान पिंजरे में डांसर अशलील गानों पर ठुमके लगाती रही और बाहर मस्ती में जुमते बेकाबू लोग नोट उड़ाते रहे वहीं कोई लवर गाउं के निवासी अजे सोलंकी ने कहा कि बार बालाओं को एक पिंजरे में कैद करके डांस करवाना अमानविय है वहीं इस मामले में BDO BB पाठक ने कहा कि सोशल मीडिया के माध्यम से इस मामले की जानकारी मिले है थाना से बात करके इस पर जानक शुरू की जाएगी और जानक सही साबित होने पर कारवाई भी होगी बिल्कुल ही यह आमानविय कहा जाएगा मैं हमेशा बिहार आते रहता हूं मैं यहां कर रहने वाला हूं तो मैंने देखा है खासकर इन शादियों के मोसम में कि यह सडकों पे ऐसा जो बारात वरात जाता है तो उसमें लोग बहुत सारे होजूम में रहते हैं और एक लड़की नर्तकी वो पिंजडे में बन जो बड़े लौक से लौक रहता है ताले से उसको बंद करके रखते हैं जो हमें काफी आमानुई लगता है यह कहीं से नहीं होना चाहिए खासकर यह बिहार में तब जब कि सरकार ने महिलाओं को लेकर काफी अपनी सजगता दिखाई है और आरक्षन से संबंदित महिलाओं को सुविधा भी बहुत सारे दी जा रही है और ऐसे में एक महिला को पिंजडे में बंद करके लोग अपना मनुरंजन करें यह कहीं से उचित नहीं है खोर आमानुई है इसका ऐसा नहीं होना चाहिए और बता दे कि भोजपुर के कोईलवर थानाकशेत्र के कोईलवर चौकवाट नमबर 10 में भागलपुर से बारात मोहमद नसीम के घर आई थी इस दोरान कोरोना के नियमों की दो धजियां उड़ाई ही गई साथ ही जमकर अशलील तभी परोसी गई पंजाब के स्टी टीवी के लिए आरा से राकेश की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद